पीपल वो डॉट नो हिंदी सिलेश उर्दू लेंगविज यू केन रीड एवरीधिंग ओन दे स्क्रीन सो फर्स्ट ओफ वाल डू सब्सक्राइब इन ही ते बेल आइकन डीटेल्स ओफ वावे पीफिटी सीरीज केमरा रिविल्ड तो मतलब वावे के जो पीफिटी सीरीज है उसके जो है न हुज कैमरा सेंसर सामने आ चुके हैं यहां पे आप इमेज देख सकते हो ठीक है तो वावे जो है वो अपनी पीफिफिटी सीरीज के बारे में कुछ कैमरा पे काफी अच्छे से काम कर रहा है और ये Mi 11 Ultra को बीट कर सकता है P50 नहीं P50 Pro Huawei जो है ना फोटोग्राफी को पुश करता आ रहा है P20 सीरीज से जैसे की P20 Pro उसके बाद जो भी फोन्स आएं उनने जो है ना कैमरा की बहुत जादा धमाकेदार चीज़े करी है तो जो के लीक्स टर है Huawei की जो लीक्स बताता है Rodant 950 उसने जो इना तीन मौडल्स बताया थे P50, P50 Pro and the Pro Plus अब ये जो P50 सीरीज है उसमें Sony IMX707Y सेंसर होगा जो के दिखने में छोटा था प्रिवियस जो इना लीक के हिसाब से वो सेंसर था लेकिन जो P50 Pro है उसके अंदर Sony IMX800 सेंसर होगा जो के एक इंज का सेंसर है अब दोस्तों ये जो सेंसर यूज कर रहे है P50 सीरीज में जो है IMX600 जो सेंसर था P20 Pro में ये अल्मोस्ट उस जैसा ही है सेंसर लेकिन कुछ जो इना अपग्रेड्स हैं जैसे के सौफ़वेर अप्टिमाजिशन अच्छी करेंगे तो अच्छा हो जाएगा लेकिन अगर हम लोग बात करें P50 Pro Plus वाले सेंसर की तो ये काफी बड़ा सेंसर है और यहाँ पर जो Zoom END के बारे में बात करें तो ये का जा रहा है कि इसके साथ 3X Optical Zoom लेंस होने वाला है अब मेरे को नहीं पता कि वो कितना और पेरिस्कॉब भी लेंस होने वाला है मतलब कि दो सेंसर जो है न वो टेली फोटो लेंस वावे यूज़ कर सकता है और P50 Pro Plus के बारे में बात करें तो उसमें जो है न दो लेंस होंगे एक 3X Optical Zoom और एक 10X Periscope लेंस और ये जो है न सेंस लेंस है जो हमने S21 Ultra में देखे हैं 3X टेली फोटो और 10X Periscope तो आपको ये न्यूज़ कैसी लगी हुआवे की कैमरा अपग्रेट के बारे में और आप क्या सोचते हो मैं बताओं तो जो P50 सीरीज है वो थोड़ा सा डिसपॉइंड़ है क्यूंकि उसमें वही लेंस है जो P20 Pro में यूज़ किया गया है तो जो P50 Pro Plus है उसके जो लेंसे हैं वो ऐसा लग रहा है कि काफी अच्छा टकर दे सकते हैं Mi 11 Ultra को तो आप क्या सोचते हो about this let me know in the comment section I will catch you in the next one Peace out